मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु। मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु।
सबको जय यीशु। aaj ki roti कार्यक्रम में मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के दिन में प्रभु का वचन हम सबों को सिखाता है कि प्रभु यीशु मसीह में दृढ़ अटल विश्वास करने से और उस विश्वास से जीने से हमारी मुक्ति संभव है। यहूदी लोग प्रभु यीशु को, यीशु पर विश्वास नहीं कर पाए, इसलिए प्रभु ने उनकी मदद की। पुराने विधान के उस उदाहरण को उनके सम्मुख रखा। जब इजरायली जनता पाप कर रही थी, ईश्वर के खिलाफ बुन बुना रही थी, उस वक्त जब जहरीले सांपों ने काटा, उन सांपों से बचने के लिए ईश्वर ने मूसा से कहा, कांसे का सांप को बना के उस लकड़ी के उस पोल पर टांगने के लिए, और जो उस पर दृष्टि डालेगा वो बच जाएगा। ये उदाहरण प्रभु बताते हुए अपने जीवन, जीवन का उदाहरण बताते हैं। जब मानव पुत्र पृथ्वी से ऊपर उठाया जाएगा तब तुम जान जाओगे कि मानव पुत्र कौन है। और उससे भी गहरी बात, जब पवित्र आत्मा आएगा, प्रभु के मृत्यु के बाद, पुनरुत्थान के बाद जब पवित्र आत्मा आएगा, वो सब कुछ समझाएगा। ये बात प्रभु ने यहूदियों को बताया, सिखाया, समझाया, लेकिन उनकी हृदय के कठोरता की वजह से वो प्रभु की बात ना ही समझ पाए, ना ही अपना पाए, ना ही विश्वास कर पाए। आइए हम आज के सुसमाचार को सुने। संत योहन के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 8 पद संख्या 21 से 30। यीशु ने फरीसियों से कहा, मैं जा रहा हूं, तुम लोग मुझे ढूंढोगे, किंतु तुम पाप की स्थिति में मर जाओगे। मैं जहां जा रहा हूं तुम वहां नहीं आ सकते। इस पर यहूदियों ने कहा, कहीं यह आत्महत्या तो नहीं करेगा? यह तो कहता है मैं जहां जा रहा हूं तुम वहां नहीं आ सकते। यीशु ने उनसे कहा, तुम लोग नीचे के हो, मैं ऊपर का हूँ। तुम इस संसार के हो, मैं इस संसार का नहीं हूँ। इसलिए मैंने तुमसे कहा कि तुम पाप की स्थिति में मर जाओगे यदि तुम विश्वास नहीं करते कि मैं ही वही हूँ तो तुम पाप की स्थिति में मर जाओगे। तब लोगों ने उनसे पूछा, आप कौन हैं? यीशु ने उत्तर दिया, इसके विषय में तुम लोगों से और क्या कहूँ? मैं तुम लोगों को बहुत सी बातों में दोषी ठहरा सकता हूँ, किंतु मैं संसार को दोषी, संसार को वही बताता हूँ जो मैंने उससे सुना है, जिसने मुझे भेजा है, क्योंकि वह सच्चा है। वे नहीं समझ रहे थे कि वह उनसे पिता के विषय में कह रहे हैं। इसलिए यीशु ने कहा, जब तुम मानव पुत्र को ऊपर उठाओगे तो यह जान जाओगे कि मैं वही हूँ और मैं अपनी ओर से कुछ नहीं करता। मैं जो कुछ कहता हूँ वैसे ही कहता हूँ जैसे पिता ने मुझे सिखाया है। जिसने मुझको भेजा है वह मेरे साथ है, उसने मुझे अकेला नहीं छोड़ा, क्योंकि मैं सदा वही करता हूँ जो उसे अच्छा लगता है। बहुतों ने उन्हें यह सब करते सुना, सुनकर उनमें विश्वास किया। प्रभु का सुसमाचार। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, आज का वचन हम लोगों ने सुना। प्रभु शास्त्र फरीसियों से कहता है, यहूदियों से कहता है कि वो कौन है, लेकिन उनको समझ में नहीं आता है। इसलिए प्रभु कहता है, जब मानव पुत्र को तुम पृथ्वी से ऊपर उठाओगे तब तुम जान जाओगे। जिस प्रकार से इजरायली जनता ये बात जान गई, समझ गई, जब पाप करने के बाद मूसा के द्वारा ईश्वर के निर्देश के अनुसार कांसे का सांप को बनाकर लकड़ी के पोल पर टांगा गया और उस जिसने भी उस पर दृष्टि डाली वे सब के सब उस जहरीले सांप के विष से बच गए। उसी प्रकार से मानव पुत्र जब पृथ्वी से ऊपर उठाया जाएगा, यानी कि जो बलिदान प्रभु यीशु समस्त मानव जाति के पापमय विष से बचाने के लिए अपने आप को उस क्रूस के बलिवेदी पर चढ़ाएगा, तब लोग जान जाएँगे कि प्रभु यीशु ने मानव जाति की मुक्ति के लिए, पाप की दासता से छुड़ाने के लिए सूली की वेदी पर, कलवारी पर बलि चढ़ाया है। और इस प्रकार से लोग जान जाएँगे, समझ जाएँगे। तब भी इतनी सारी बातें समझाने के बावजूद यहूदी फरीसियों का हृदय कठोर था, वो समझ नहीं पाया। इसलिए प्रभु ने यह भी कहा कि मानव पुत्र अपने पास्का रहस्य के रहस्य को पूरा करते हुए, यानी कि अपने दुख भोग, कष्ट, पीड़ा, क्रूस पर मरण, मरने के बाद पुनरुत्थान के बाद स्वर्ग जाएगा और पवित्र आत्मा आएगा, वो पवित्र आत्मा सबको समझाएगा। ये बात भी उनके मन में समझ में नहीं आई। इस प्रकार से प्रभु हम सबों को आज के दिन में सिखाता है, उस प्रभु मसीह के प्रायश्चित का फल जो मुक्ति है उसको प्राप्त करने के लिए मुझे और आपको यीशु मसीह में दृढ़, अटल, पक्का विश्वास करना है। विश्वास करना ईश्वर की योजना है कि हम सभी जो प्रभु से प्यार करते हैं प्रभु की आज्ञाओं का पालन करें। और उसकी आज्ञा है, आज्ञा क्या है कि हम उसके पुत्र यीशु मसीह में विश्वास करें। ये आदेश है पिता परमेश्वर का। और जो विश्वास करता है वो दोषी नहीं ठहराया जाएगा, यानी कि जो विश्वास करता है वो मुक्ति प्राप्त करेगा। जो विश्वास नहीं करेगा प्रभु यीशु मसीह में वो दोषी ठहराया जाएगा, यानी कि उसकी मुक्ति संभव नहीं है। इसलिए आज के दिन में उस महान रहस्य को हम सबों के सामने खोला है, जो रहस्य है प्रभु यीशु मसीह समस्त मानव जाति के पापों की उस दासता को छुड़ाने के लिए उस क्रूस की बलिवेदी पर अपनी कुर्बानी देगा। और जो उस प्रभु मसीह के प्रायश्चित के उस बलि पर, कुर्बानी पर विश्वास करेगा, विश्वास करेगा वो उस मुक्ति को प्राप्त करेगा, अन्यथा वो दोषी ठहराया जाएगा। इसलिए भाइयों बहनों, हम सबों को आज के दिन में आज का वचन हमें बुलाता है, हम उस प्रभु यीशु मसीह में दृढ़ विश्वास करें। फरीजी यहूदी जनता के भांति अपने हृदय को कठोर ना बनाएं, अपने मनमाना आचरण ना करें, बल्कि जो हमें बताया गया, जो हमें सिखाया गया धर्म ग्रंथ के माध्यम से स्वयं पिता परमेश्वर ने अपने पुत्र के द्वारा जो प्रकट किया और जो पवित्र आत्मा हमारी जो अगुवाई करता है उसके अनुसार हम चलें, उसके अनुसार जिएं और प्रभु मसीह को स्वीकार करें अपने मुक्ति दाता के रूप में। प्रभु मसीह में, मसीह में सच्चा विश्वास करते हुए हम मुक्ति प्राप्त करें, क्योंकि हम सबों को दूसरा कोई नहीं है जो बचाने वाला। आकाश के नीचे धरती के ऊपर समस्त मानव जाति के लिए मुक्ति प्राप्त करने के लिए एकमात्र नाम दिया गया है, वो एकमात्र नाम प्रभु यीशु का नाम। इसके अतिरिक्त दूसरा कोई भी हमें नहीं बचा सकता। इसलिए हम दोषी ना ठहराए जाएं, बल्कि हम प्रभु में विश्वास करते हुए हम सभी मुक्ति प्राप्त करें और स्वर्ग को प्राप्त करें, उस अनंत जीवन को प्राप्त करें। प्रभु मसीह हमें स्वर्ग ले जाएगा, अनंत जीवन का सुख देगा और उस पवित्र आत्मा से हम सबों को नवाजेगा। वो पवित्र आत्मा में दिन प्रतिदिन उस प्रभु के मार्ग पर चलने के लिए सिखाएगा। वो सत्य को हमारे सामने खोलेगा और सत्य हम सबों को आज़ाद कर देगा। इसलिए आज के इस वचनों के लिए प्रभु को धन्यवाद दें। इस वचन के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य मांगें। हम अपने हृदय को कठोर ना कर लें, बल्कि प्रभु का वचन हमारे अंदर प्रवेश करने दें, प्रभु का वचन हमारे जीवन में कार्य करने दें। उस वचन के अनुसार हम सभी जीवन बिताएँ और प्रभु मसीह में विश्वास करते हुए उस पिता परमेश्वर को धन्यवाद दें, जिस पिता परमेश्वर ने अपने महती दया और प्रेम के चलते अपने पुत्र यीशु मसीह को इस धरती पर भेजते हुए हम सबों को पाप की दासता से छुड़ाने का प्रबंध किया। इसलिए हम आज के दिन में प्रभु मसीह में दृढ़ विश्वास के साथ आगे बढ़ें, मुक्ति प्राप्त करें, उद्धार प्राप्त करें। वही प्रभु हमारी मदद करें। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर, आमीन।